मिलने चाहिए थे वो मिले और यहां भी डबल डिफेंडिंग चेंपियन विनेश फोगाट रवी दहिया इससे पहले गोल्ड जीच चुके हैं और अब बारी है विनेश फोगाट की दोस्तो और देखना बस यही है कि कितनी देर में विनेश ये मुकाबला जीतेंगी तो कि प कहीं विनेश की पार्टी वो खराब कर सकती है असंभाव है लेकिन होनी को कुछ भी हो सकता है आपकी बात मान में ली जाए सुनिल ने मेरी बात हो यह कि विनेश गोल्ड ला रही है कि खेलो में किसी को कमतर नहीं आंक सकते हैं और आकना भी निचाहिए बिलकुल अगर वि यहां तो चित करने की कोशिश में है विनेश चार पॉइंट की लीड है पावलीना जियोर्जियू देख रही है कि दोनों कंदे मैट पे कब लगाएंगी विनेश विनेश गुमा दीजिए चामोधिया को अच्छी तरह से स्टेडियम की चत भी दिखा दीजिए पर लगे या नहीं पीछे से आवाजे आ रही है बस करो विनेश क्या खुद ही ये गिव अप कर सकती है क्योंकि एक दम किसी भी तरह से कोई आशा नहीं दिख रही चामोधिया को विनेश की इस पकड से चूटने की पावलीना जियोर्जियू कितना टाइम ले रही है अपना वैसला बनाने में क्योंकि उनको दोनों कंदे मैट पे चाहिए चामोधिया पूरी तरह से बेबस नदर आ रही है विनेश की इस ग्रिप के अंदर कोई आसार नहीं मिल रहे चामोधिया को इस पकड से चूटने के और पावलीना लगातार मैट चेर्मेन के तरफ भी देख रही है कि क्या इस बाउट को मैं खत्म घोशित करूं इसको छुड़ाने के लिए कभी भी चुड़ाने ही सकते और डेंजर पूशिशन में है इसलिए चार पॉइंट विनेश को मिले थे ये मूव तब तक चलता रहेगा या तो राउंड खतम हो जाए या कंदे लग जाए जमीन पर तीसरी लगातार जीत विनेश फोगाट के लिए गोल्ड मेडल विनेश फोगाट के लिए गोल्ड मेडल भारत के लिए ग्यार्मा गोल्ड मेडल